इस बार हिमाचल करेगा ना इस बार दुबारों लाने का निर्णा करेगा ना ये पुरानी बातों को छोड़ेगा कर नहीं छोड़ेगा और मेरे हिमाचल के भाईयों मैंनों आपने मुझे दिल्ली में बिठाया है मैं आपके लिए कुछ करना चाहता हूँ पिछले पांच साल से कर रहा हूँ आगे भी करना चाहता हूँ मुझे सेवा का मोका दोगे ना पक्का दोगे हैं और मैं आपको वादा करता हूँ इस धर्दी के बेटे के नाते मैं आपके लिए जितना कर सकता हूँ कभी पीछे नहीं रहूँगा भाई लेकिन अगर यहां आपको ऐसे लोगों को बिठा दिया जो काम को आगे ही न बढ़ने दे तो क्या होगा मैं कितना ही दिल्ली से जोर लगाऊ काम हो पाएगा क्या रुकावट आएगी कि नहीं आएगी इसलिए भाईयों भेहनों यहां भाजपा की सरकार बनाएए ताकि मैं आपकी सेवा अच्छी तरह से कर सकते हूं भाईयों भेहनों कॉंग्रेस ने अपने लंबे शासन में हिमाचल का जितना नुक्षान किया है उसकी भरपाई के लिए और फिर तेजगती से काम करने के लिए भाजपा को दुबारा जीताना भाजपा को बार बार जीताना और दिल्ली की मोदी सरकार की भी भाजपा सरकार को पुरी मदद मिलती रहे ये पक्का करने वाला ये चुनाव है साथियों कॉंग्रेस कैसे काम करती है इसका मैं आपको एक उधान देता हूँ एक एक चीज याद रखे भुलना मत पचास साल से जादा हो गए जब कॉंग्रेस ने गरीबी हटाओं की बात कही थी जब भी आओ गरीबी हटा के नारे दगाओ गरीबी हटाओं नारे लगाओ बादा करना और लोग भी मानते जहाँ यार गरीबी जाएगी चुनाव होते गए गरीबी हटाओं का नारा देकर कॉंग्रेस सरकार बनाती गई लेकिन देश से गरीबी नहीं हती जूठे वाइदे करना जूठी गारंटी देना ये कॉंग्रेस की पुरानी तरकीव रही है आपको याद होगा किसानों को कर्ज माफी के नाम पर कॉंग्रेस किस तरह जुड बोलती रही इसका गवा भी पुरा देश रहा है कॉंग्रेस की सच्चा ये है कि 2012 में जिस गोषणा पत्र पर वो चुनाव जीते मैं आज से दस साल पहले की बात कर रहा हूँ उसमें आप निकाल करके देख लीजिए 2012 में उनके जो वादे किये थे जो उनके गोषणा पत्र में लिखा था एक भी काम उन्होंने 2012 से सत्रा आपने उनको सरांखों पर बिठाया आपका एक भी काम उन्होंने किया नहीं खोल करके देखा नहीं गोषणा पत्र उन्होंने जबकि भाजपा की पहचान है कि जो हम कहते हैं उसे पूरा करने के लिए दिन रात खपा देते हैं भाईयों बैनों दिन रात खपा देते हैं भाजपा जो संकल्प लेती है उसकी सिद्धी करके दिखाती है भाजपा ने जम्मु कश्मी से आर्टिकल 370 हटाने का संकल्प लिया लिया था न लिया था न पूरा किया अग नहीं किया पुरा किया अग ने किया भाजपा ने राम मंदिर बनाने का संकल्प लिया था और वो दिनरे भी इसी हिमाचल की धर्ती में पालमपूर में भाजपा की वरकिंग कमिटी में दिनरे किया गया था भाईयो इसी देव भूम में दिनरे किया गया था आज राम मंदिर बन रहा है कर ने बन रहा है अब बताइए बन रहा है कर ने बन रहा है ऐसे नहीं जड़ा जोरों से बोलिये बन रहा है कर ने बन रहा है बादा निभाया कर नहीं निभाया बतन पुरा किया कर नहीं किया साथ यो भाजपा के संकल्पों के सिद्धी का एक और दुरान ये तो हमारी वीरों की भूमी है हर परिवार फोजी परिवार है हर घर हिंदुस्तान के शुरुच्छा का कीला है अब देखिए बन रैंक बन पेंशन एक ऐसा उदारन है और कॉंगरेस को जानने समझ ले के लिए काफी है कॉंगरेस चालिस साल से देश के फोजियों को हर चुनाव में वादा करती थी आपके हिमाचल के मेरे फोजी परिवार पराबरियाद होगा हर बारवादा करते थे बन रैंक बन पेंशन बता जाएगा चुनाव जिता दो आ जाएगा कितनी सरकारे बनी कितनी प्रदानमंत्रिया कितनी बारवादे करके गए लिकिन इतने वर्षों तक केंद्र में कॉंग्रेस की सरकार रहने के बावजूद भी बेक कभी भी बन रैंक बन पैंशन को लागू नहीं किया और दिखावे के लिए बजेट में मामली 100-200-300 करूट डूपर डाल देते जो लिख देते थे दिखे इससे होना नहीं था ये आँख में धूल जोकरे कि उनकी आदख जूठे वादे करना चुनाओ जीतना फिर बूल जाना यही उनका चरित्रा हिमाचल में हर बार वो जुड बोलते रहे देव भूमी में जुड बोला है देश की वीर माताओं के सामने जुड बोला देश के वीर जुड बोला भाईयो बेनो मैं हिमाचल में आया था 2014 में चुनाओ में आपके वोट मांगने के लिए आया था और मैंने हिमाचल में आकर के मैं कहा था मैं जानता हूँ मामला बहुत बड़े धन का है धन खर्च करना पड़ेगा तीजोरी खाली करने पड़ेगी लेकिन ये बादा मैं पूरा करूंगा भागयो बैनो वन रैंग बन पैंशन का बादा हमने पुरा किया नहीं किया किया बादा 40 साल तक उन्होंने किया ता नहीं पुरा किया हमने बादा किया पांच साल के बीतर पुरा कर दिया था जुबां की कीमत होती है और लोग तंत्र में भारतिय जनता पार्टी की जुबा जनता जनार्दन को समर्पिद होती है जनता जनार्दन के लिए संकल्पिद होती है भाईयो वन रैंक वन पेंशन लागू होने की विज़र से हमारे रिटाइड फोजी साथियों की जेब में उनके परिवार के पास पहले जो पेंशन जाता था उससे अतिरिक और साथ हजार करोड रुपिया मेरे इन फोजी परिवारों के जेब में गए भाईयो साथ हजार करोड रुपिया बहुत बड़ी अमाउंट होती है आप ध्यान दीजिए साथियों क्या कॉंग्रेस सरकार होती तो ये साथ हजार करोड रुपिया मेरे फोजी परिवारों के घर में आते क्या भाईयो बहनों कॉंग्रेस की सरकार होती तो आज भी वन रेंग वन पैंशन के नाम पर आप लोगों को ठगती रहती साथियों उनके बादे कभी सही नहीं निकले इस चुनाव में भी बादे करने में पीछे नहीं अटेंगे उन पे भरोसा मत करना